ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, अगर आप बहुत अधिक परेशानी में हैं, कर्ज से परेशान हैं, बीमारी से परेशान हैं, शत्रुओं से परेशान हैं, जैसे कि नकारात्मक ऊर्जा अगर आपके घर में बहुत अधिक है या फिर आपको लगता है कि आपके घर में तंत्र मंत्र का प्रभाव है और या फिर आपकी सफलता बाधित हो रही है, ऐसा आपको लगता है कि किसी की बुरी नज़र आपको लग गई है, आपके परिवार को लग गई है, तो आज की वीडियो में तीन बहुत ही अचूक उपाय मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। इनमें से कोई सा भी उपाय आप कर सकते हैं, चाहे तो तीनों उपाय कर सकते हैं। और अगर आप शनि दोषों से बहुत अधिक परेशान हैं, शनि की साढ़े साती है, ढैया है, या फिर शनि के गोचर में आपको बहुत अधिक कष्ट हो रहा है, आर्थिक, शारीरिक और मानसिक रूप से आप बहुत अधिक परेशान हैं, राहु केतु की वजह से बहुत अधिक परेशान हैं, या जन्म कुंडली का कोई भी ग्रह जिसकी वजह से आपके जीवन में परेशानियां बनी हुई हैं, तो ऐसी अवस्था में ये उपाय करने से निश्चित ही आपको लाभ होगा। और अगर आप कोई व्यापार करते हैं, आपको लगता है कि आपके व्यापार में किसी की बुरी नज़र लग गई है और आपको बार-बार घाटा हो रहा है, पहले के जैसे आपका काम अब नहीं चल रहा है, तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। और ये उपाय आप घर से कलह क्लेश दूर करने के लिए भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर घर में बहुत अधिक लड़ाई झगड़े होते हैं, आपस में रिश्ते ठीक नहीं हैं, बहुत अधिक कलह क्लेश घर में बना रहता है, या फिर हर वक्त कोई ना कोई बीमार ही रहता है, इस प्रकार की अगर आपके घर में परेशानियां हैं तो आप ये उपाय कर सकते हैं। अगर आपके घर में पैसे की बरकत नहीं होती है, घर में धन आता है लेकिन टिकता नहीं है, तो ऐसे में इस उपाय को करने से घर में बरकत होगी, धन का आगमन होगा और धन का संचय भी होगा। मतलब ये उपाय आपके घर की समस्त प्रकार की परेशानियों को दूर करने के लिए श्रेष्ठ उपाय है। तो तीन उपाय मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। तीनों में से आप कोई सा भी उपाय जो आपके अनुकूल हो कर सकते हैं और चाहे तो आप तीनों उपाय कर सकते हैं। और हाँ, पुरुष हो या स्त्री, कोई भी इस उपाय को कर सकता है। तो अमावस्या तिथि के दिन अगर आप इस उपाय को करते हैं तो निश्चित ही आपके घर से सभी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है, आपके जीवन से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है, घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है और सुख समृद्धि सौभाग्य की वृद्धि होती है। तो आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए। दोस्तों, आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि ये एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या कोई विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी।
बात करते हैं उपाय के बारे में। तो देखिए, जैसे कि अमावस्या तिथि पर आपको ये उपाय करना है, किसी भी अमावस्या पर कर सकते हैं, चाहे तो हर अमावस्या पर यह उपाय आप कर सकते हैं। और जैसे कि कल अमावस्या तिथि है तो पहला उपाय आपको करना है कि घर में आप एक रोटी बना लीजिए। रोटी आपकी कैसी होनी चाहिए, देखिए आपको गेहूं का आटा लेना है, उसमें थोड़े से काले तिल डाल लीजिए, थोड़े से सफ़ेद तिल डाल लीजिए और थोड़ा सा शक्कर यानी कि आप चीनी ले सकते हैं, चाहे तो थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं। मतलब चीनी या गुड़ में से कोई भी एक चीज़ आपको डालनी है। और फिर इस आटे को आप गूंद कर और एक रोटी बना लीजिए, थोड़ी सी बड़ी रोटी बना लीजिए और इसमें सरसों का तेल लगा दीजिए। और इसके बाद इस रोटी के तीन टुकड़े कर दीजिए, जैसे कि एक टुकड़ा थोड़ा बड़ा कर दीजिए और बाकी दो टुकड़े छोटे-छोटे करके। और इसके बाद जो रोटी का बड़ा टुकड़ा है किसी गाय को खिला दीजिए और बाकी जो रोटी के दो हिस्से हैं उसमें से एक हिस्सा आप किसी कुत्ते को खिला देंगे। अगर काला कुत्ता आपको मिल जाता है अत्यंत ही श्रेष्ठ होगा, लेकिन अगर कोई काला कुत्ता नहीं मिलता है तो कोई भी कुत्ता जो आपके घर के आसपास मिल जाए उसे आप खिला दीजिए। और एक टुकड़ा आप अपने घर की छत पर डाल देंगे तो इसे कौवे खा जाते हैं। और अब जैसे कि आपके प्रश्न होंगे कि हम अलग-अलग तीन रोटियां बना दें और फिर तीनों रोटियां किसी गाय को, कुत्ते को खिला दें, क्या ऐसा कर सकते हैं? तो देखिए, वैसे तो कितनी भी रोटी आप जीवों को खिला सकते हैं, लेकिन जो ये उपाय होता है इसमें एक ही रोटी के तीन हिस्से करे जाते हैं और तीनों हिस्से अलग-अलग जीवों को दिए जाते हैं, जैसे कि गाय, कुत्ता और कौवा। ये पितरों के प्रतीक माने जाते हैं। और जब इन जीवों को हम भोजन देते हैं, विशेषकर अमावस्या तिथि के दिन या शनिवार के दिन, तो हमारे पितरों की कृपा हमें प्राप्त होती है और इसके अलावा शनि दोषों से मुक्ति मिलती है। घर में कोई वास्तु दोष हो या घर में कोई ग्रह दोष हो या फिर घर में परिवार में किसी की बुरी नजर लगी हुई हो या किसी के ऊपर तंत्र मंत्र किए कराए का प्रभाव हो, तो इस उपाय को करने से हर प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है। तो ये उपाय आपको जरूर करना चाहिए। आप चाहे तो हर शनिवार को कर सकते हैं, चाहे तो हर अमावस्या पर कर सकते हैं। और हाँ, ये उपाय आप पीरियड्स में भी कर सकते हैं और घर की महिला इस उपाय को करती है तो परिवार के सभी सदस्यों की रक्षा होती है। और हाँ, ये उपाय आप पूरे दिन में, मतलब सुबह से लेकर शाम तक कभी भी कर सकते हैं, लेकिन सूर्यास्त होने से पहले जरूर कर लीजिए। बात करें अगले उपाय के बारे में, तो देखिए अगले उपाय के लिए आपको चाहिए एक पात्र। आप चाहें तो एक कांसे का पात्र भी ले सकते हैं, कांसे की कटोरी, या फिर आप एक मिट्टी का पात्र भी ले सकते हैं। तो मिट्टी का बड़ा ढक्कन ले सकते हैं या फिर मिट्टी का कोई बड़ा सा दीपक भी ले सकते हैं, मतलब थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए पात्र। और इसमें आपको सरसों का तेल डालना है और सरसों के तेल से इस पात्र को भरने के बाद इसमें आप चुटकी भर काले तिल डाल दीजिए और थोड़े से साबुत उड़द के दाने डालने हैं, मतलब गिनने की आवश्यकता नहीं है, ऐसे ही आप अपने हाथ से उठाकर दो चार दाने उसके अंदर डाल दीजिए। और इसके बाद जो आपके हाथ में पात्र है, इस पात्र को आप अपने पूरे घर में घुमाएंगे, जैसे कि रसोई से प्रारंभ कीजिए, घर की रसोई और जितने भी कमरे हैं, छत पर, बालकनी में, हर जगह आप इस पात्र को घुमा लीजिए। जैसे कि धुनी दिखाई जाती है उसी प्रकार से आपको ये कार्य करना है। और जब आप ये कार्य कर रहे हैं तब आपके मन में इस प्रकार से भावना होनी चाहिए कि आपके घर में जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा है, सभी नकारात्मक ऊर्जा इस पात्र में समाहित हो रही है। और इस प्रकार से मन में सोचते हुए कि अब मेरे घर में आज के बाद किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा नहीं रहेगी, सबकी बुरी नज़र, कोई भी ग्रह दोष हो या कोई भी वास्तु दोष हो, सभी वास्तु दोष या सभी ग्रह दोष इसी तेल में समाहित हो रहे हैं। अगर किसी की भी बुरी नज़र लगी हो या कोई भी नकारात्मक ऊर्जा हो तो सभी प्रकार की बुरी नज़र और नकारात्मक ऊर्जा इस तेल में समाहित हो रही हैं। और ऐसे ही मन में सोचते हुए आपको अंदर से बाहर की तरफ ये पात्र लेकर घुमाना है और जब आप बाहर की तरफ जाते हैं उसके बाद आप घर में वापस नहीं आएंगे। आप सीधे इसको लेकर अपने घर के आसपास कोई भी पीपल का वृक्ष हो तो वहां ले जाकर रख दीजिए। और जैसे कि घर के आसपास अगर कोई भी पीपल का वृक्ष ना हो तो ऐसे में घर के बाहर कहीं पर भी कोई भी छोटा सा पौधा हो तो आप वहां भी रख सकते हैं। और अगर कोई पौधा भी ना हो तो ऐसे में आप कहीं भी खुले स्थान पर रख सकते हैं। घर में नहीं रखना है, इस बात का ध्यान रखिए। नकारात्मक ऊर्जा निकालने के बाद घर से बाहर ही लेकर जाना चाहिए और उसको रखने के बाद आप मन में ये निश्चिंत हो जाइए कि आपके घर में अब किसी भी प्रकार की कोई भी नकारात्मक ऊर्जा नहीं है। अब आपके घर में सुख समृद्धि आएगी, अब आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास रहेगा। घर आने के बाद हाथ पांव मुंह धोकर और फिर आप अपने घर में प्रवेश करते हैं, इस बात का ध्यान रखिए। और हाँ, एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब आप ये कार्य कर रहे हो, जैसे कि तेल आप अपने घर में घुमाते हैं तो अंदर से बाहर की तरफ आपको निकलना है। मतलब आप मुख्य द्वार से प्रारंभ नहीं करेंगे, घर के सबसे पहले हिस्से से प्रारंभ कीजिए और मुख्य द्वार की तरफ निकलते हुए आप चले जाएंगे। और बाहर से आने के बाद हाथ पैर ज़रूर धो लीजिए, कुल्ला कर लीजिए। मतलब एकदम आप ये मान लीजिए कि आपके घर से सभी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा अब आपने दूर कर दी है। और ये उपाय भी आप पीरियड्स में कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। और बात करें अगले उपाय की, तो जब हमने घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर कर दी है तो अब सबसे ज़रूरी चीज़ है घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहे, उसके लिए उपाय करना। तो इसके लिए आप एक पात्र ले लीजिए, कोई सा भी पात्र ले सकते हैं, गिलास ले सकते हैं, कटोरी ले सकते हैं। और इसमें आपको थोड़ा सा गंगा जल डालना है और गंगा जल के बाद आप शुद्ध जल डाल दीजिए, थोड़ा सा गुलाब जल डाल दीजिए, थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए, चुटकी भर हल्दी डाल दीजिए और इस जल को आप अपने पूरे घर में छिड़काव कीजिए। इससे माँ लक्ष्मी का वास आपके घर में बना रहेगा, सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में बनी रहेगी और किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश आपके घर में नहीं होगा। तो ये जल आप अपने पूरे घर में, जैसे कि रसोई में, बालकनी में, छत पर, सभी कमरों में, तिजोरी में और अलमारी में, जो भी आपके पास शुभ स्थान है, सभी स्थानों पर आपको इस जल का छिड़काव करना है। व्यापारिक स्थल है तो आपको व्यापारिक स्थल पर भी ये उपाय करना है। और हाँ, ये उपाय भी आप पीरियड्स में कर सकते हैं, लेकिन ध्यान सिर्फ आपको इतना रखना है कि अगर आप पीरियड्स में हैं तो आप गंगा जल नहीं डालेंगे, बाकी की सभी सामग्री जैसे कि शुद्ध जल, गुलाब जल और हल्दी डालकर इसी से पूरे घर में छिड़काव कीजिए, इसका भी आपको उतना ही लाभ मिलेगा। और हाँ, अगर आपके व्यापारिक स्थल में अगर आपकी कोई दुकान है, वर्कशॉप है, कोई फैक्ट्री है, जहां पर अगर आपको लगता है कि नकारात्मक ऊर्जा है, किसी की बुरी नज़र लगी है या आप बुरी नज़र से उस स्थान को बचाना चाहते हैं, तो ये उपाय आप अपनी दुकान पर भी कर सकते हैं, वर्कशॉप या फैक्ट्री जो भी है वहां पर भी कर सकते हैं। जैसे कि जो सरसों के तेल वाला उपाय बताया है वो भी आप दुकान पर कर सकते हैं, व्यापारिक स्थल पर कर सकते हैं।
और हल्दी मिश्रित जल जो छिड़काव करना है, ये भी आप अपनी दुकान पर, व्यापारिक स्थल पर कर सकते हैं। और हाँ, हर शनिवार, हर अमावस्या ये उपाय किया जा सकता है, तो कभी भी आप ये उपाय कर सकते हैं। और जैसे कि हर बार आप लोगों की समस्या होती है कि पीरियड्स में है, उपाय कैसे करें, तो आज की वीडियो में मैंने जो भी उपाय बताए हैं ये सभी उपाय पीरियड्स में किए जा सकते हैं। तो, तो हर अमावस्या पर, हर शनिवार को इन उपायों को कीजिए और अपने जीवन में बदलाव का अनुभव कीजिए। और हाँ, एक बहुत ज़रूरी बात, जो भी आप अपने जीवन में बदलाव का अनुभव करते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखा कीजिए। इससे दूसरे लोगों को मदद मिलती है, दूसरे लोगों का भी धर्म पर विश्वास बढ़ता है। तो अपने अनुभव अगर आप कमेंट बॉक्स में लिखते हैं तो इससे बहुत लोगों को फायदा होता है। और इसके साथ ही अगर वीडियो को शेयर करते हैं तो इससे भी बहुत सारे लोगों की मदद हो सकती है। तो पूरी उम्मीद है मुझे कि आप लोग इन बातों का ध्यान ज़रूर रखेंगे। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।